तरट विद में उपने सभी विवर्ज का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ हमेशा की तरह मॉर्निंग में मैं आ गई हूँ आप दोनों की आज की एनरजी लेकर देखते हैं कलेक्टिव लेवल पे आप दोनों की आज की एनरजी कैसे रहने वाली है So, इस deck को मैं करूँगी हमेशा की तरह Randomly two parts में divide और हम देखेंगे मेरे viewers की energy और आपके person की energy कैसे रहने वाली है So, first card है मेरे viewers की तरफ magician Second, we have six of spells Manifestation कोई पूरी होने वाली है Then, we have weaver of vision Six of vision बहुत ही जादा positive energy है आज मेरे viewers की And bottom of the deck है seeker of vision Okay, तो यहाँ पे emotions, love, celebration सब कुछ positive नज़र आ रहा है So, मेरे viewers की energy आज के दिन में success, कुछ achieve करना कुछ award, कुछ recognition, कुछ reward Plus missing energy बहुत strong है Six six की energy है So, six hours बहुत important हो सकते हैं Fifteen hours या 24 hours के अंदर ये चीज़ें आपसे resonate कर सकते हैं Overall emotions high होंगे So, आज का दिन आपका बहुत ही प्यारा, बहुत ही positive नज़र आ रहा है Plus आप बहुत जादा positive imagination करोगे Manifest करोगे कुछ चीज़ें अपने life में आपके person के क्या हाल चाल है Seven of vision, इनका भी कप से starting हुआ है Eight of challenges The hermit Tower Temperance, sorry And keeper of challenges यहाँ पर दिखिए, आज का दिन आपके person के लिए बहुत जादा confusion वाला नज़र आ रहा है Over and all, keeper of challenges की energy है तो यह बहुत जादा cut off करने वाली energy में होंगे थोड़ा rude communication हो सकता है Conflicted वाली energy है Hyper हो सकते है या फिर बिलकुली अकेले, चुप चाप बैठे रहना बहुत जादा, अपने में रहना कुछ सोच विचार करना किसी situation में इती बुरी तरह से stuck है कि इनको ऐसा लग रहा है कि यार कब मैं निकल जाऊं इस situation से, यह situation balance भी नहीं हो रही कुछ चीज़ें ठीक भी नहीं हो रही है मैं इतना परिशान हूँ इस तरह की energy है प्लस यह बहुत जादा confusion वाली energy है daydreaming वाली energy जैसे दिन में सपने देखना दिन में imagine करते रहना बढ़ action न लेना तो यहाँ पर यह चीज़ें हैं कि आज का दिन इनका बड़ा sad सा बहुत अकेला-अकेला सा बहुत ज़दा tension लेने वाला energy rude communication frustrating energy चिच्रहट वाला energy हो सकता है ठीक है लेकिन इस situation से यह move on भी कर लेंगे यह सब इनके karma के वज़े से हो रहा है पिछले जनम के कुछ कर्म है जो इन्हें face करने है और यह face करते करते यह हालत हो गई इनकी तो यहाँ पर यह karmic situations है मतलब karmic से इनको तगड़ा trigger आज के दिन में मिल सकता है तो यह थी आज की energy hope आपको इस reading से कुछ clarity मिली हो over and all आज आपकी और आपके person की कैसी energy रहेगी उसके recording ही बात कीजेगा अगर आप contact में हैं तो so take care मिलते हैं बड़ी reading में till then bye bye